जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको छह इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दूंगा। चलते हैं पहली इंफॉर्मेशन की तरफ। स्पर्श के पेंशनर के लिए महत्वपूर्ण ईमेल आईडी है। पेंशनर अपनी शिकायत नीचे दी गई ईमेल आईडी पर कर सकते हैं। दोस्तों मैं आपको कुछ ईमेल आईडी दे रहा हूं स्पर्श की, चाहे आप नेवी के हो, चाहे आप एयरफोर्स के हो या फिर आर्मी को। अगर आपको स्पर्श से रिलेटेड कोई दिक्कत है, कोई प्रॉब्लम है, तो डायरेक्ट आप शिकायत डाल सकते हैं ईमेल आईडी पर। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे ईमेल आईडी हाइड कर रखी है फॉर सिक्योरिटी पर्पस, आप मेरे से ये ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसका लिंक दे दूंगा, आप वहां जाकर ये ईमेल आईडी ले सकते हैं और अपनी शिकायत डाल सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे CO army, PBOR army, navy, PBOR navy, CO and PBOR air force और सिविल की भी यहाँ पे आईडी है, यानी स्पर्श की आपको सारी मेल आईडी मिल जाएगी। तो आप डायरेक्ट अपनी शिकायत डाल सकते हैं इस ईमेल आईडी पे। तो डिस्क्रिप्शन से आप ईमेल आईडी ले सकते हैं मेरे से, डिस्क्रिप्शन बॉक्स से। चलते हैं दोस्तों दूसरी इंफॉर्मेशन की तरफ। सूत्रों के हवाले से खबर है, ऑडिट में हुआ खुलासा। दोस्तों कुछ सोर्सेस से पता लगा है कि कुछ ऑडिट हुआ है। ऑडिट में पता लगा है orop का पूरा फायदा जवानों jco's को नहीं मिल पाया, यानी जितना खर्चा बताया जा रहा था कि orop इतने की है, वो पूरा पैसा जवानों को jco's को नहीं मिला। और jco's तो भारी हो गए orop से, प्री मैच्योर तो भारी हो गए orop 2 से। खर्चा ज्यादा बताया लेकिन मिला कम। एक और हो सकती है जांच। आरटीआई के जरिए कई संगठनों ने पीसीडीए सीडीए से जवाब मांगा। दोस्तों मैं आपको पहले भी बताया हूं कि जो भी संगठन है, जो भी पेंशनर है, वो यहाँ पे आरटीआई से जवाब मांग रहे थे पीसीडीए सीडीए से कि किस तरीके से आपने orop 2 pension table बनाई, वो जितना भी पैसा था orop का वो सारा पैसा गया कहां, क्योंकि पेंशनर्स तो आधे भारी हो गए orop 2 से। तो दोस्तों कुछ ऑडिट से, कुछ रिपोर्टों से, कुछ आरटीआई के जवाबों से पता लगा है कि जिसके लिए orop थी उनको orop मिली नहीं, यानी जितना पैसा डिजाइन करा गया था, बनाया गया था orop के नाम पर, वो जवानों jco's के खाते में नहीं आया। और दोस्तों जो भी टेबल बनी उसके अनुसार आपके खाते में मिला, लेकिन जो एक्चुअल orop थी जिसमें से, अ, मिलना था पैसा, वो आपके खाते में नहीं आया। चलते हैं दोस्तों अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। कुछ संगठनों ने दिए ज्ञापन। 2024 में सरकार पेंशन का 75% हिस्सा दे लास्ट बेसिक का। जैसा आपको पता है 2006 के बाद से आपको लास्ट बेसिक का कितना परसेंट मिल रहा था, 50%, जो भी आपकी लास्ट बेसिक थी। तो दोस्तों 2024 में कुछ ऐसा कहा जा रहा है कि आपको 50% ना देकर 75% पेंशन दे। तो दोस्तों इसका ज्ञापन भी भारत सरकार के पास गया, यानी कुछ संगठनों ने कुछ रिपोर्ट्स गई हैं जिसके बेस पर यह कहा जा रहा है कि 2024 में आपको 50% ना देकर 75% पेंशन दे। दोस्तों क्या ऐसा हो सकता है? ये तो सबसे बड़ी डिमांड है कि आपको 50% ना देकर 75% पेंशन दे।
ऐसा हो सकता है दोस्तों, आप नीचे comment कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों भारत सरकार आपको क्या देना चाहती है ये आप अच्छी तरह से जानते हैं। देखते हैं दोस्तों जो ये गए हैं, ज्ञापन गए हैं, इसका रिप्लाई भारत सरकार क्या देती है। 75% मिलता है तो दोस्तों ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी, वो भी 2024 में। 50% ही हमें सही से मिल जाए वो ही हमारे लिए बहुत काफी रहता है। 75 तो दोस्तों बहुत बड़ी बात हो गई। बाकी आपकी क्या है राय है वो आप नीचे comment कर सकते हैं। चौथा पॉइंट देखिए, जवान jco's को भी NPS के दायरे में करने की मांग ताकि सरकारी बोझ कम हो सके। दोस्तों अगर जवानों को jco's को pension ना देकर NPS में डाल दिया जाए, नेशनल pension स्कीम में, तो दोस्तों क्या होगा? यानी जो भी बजट है pension का वो ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा। NPS में कुछ भी नहीं है, ना आपको ग्रेजुएटी मिलेगी, ना आपका इंश्योरेंस है, pension भी आपको कुछ नहीं मिलेगी। तो दोस्तों NPS का चक्कर बहुत ही दिक्कत वाला है। तो इसलिए जवानों jco's को NPS में इनरोल करना बहुत बड़ी गलती होगी। अग्निवीर का तो दोस्तों आप सबक देख ही रहे हैं, जो अग्निवीर में भर्ती हो रहे हैं उनके साथ क्या हो रहा है। तो इसलिए pension सबसे बड़ा अच्छा सिस्टम है, पुरानी pension, ओल्ड pension स्कीम सबसे बढ़िया है। तो मैं चाहूंगा, गुजारिश करूंगा कि जवानों को jco's को NPS में बिल्कुल मत डालिए। पैसा खर्च हो रहा है भारत सरकार का, होने दीजिए, वो जायज पैसा है, पुरानी pension का पैसा है। और जो अभी भी जवान जेसीओ ले रहे हैं वो भी 50% करके pension ले रहे हैं ओल्ड pension स्कीम के अंतर्गत। कम से कम उन्हें कम्यूटेशन तो मिल रहा है, ग्रेजुएटी तो मिल रही है, लीव इनकैशमेंट तो मिल रहा है, pension तो मिल रही है, लेकिन NPS में आपको कुछ नहीं मिलने वाला, ठन ठन गोपाल हो जाओगे। इसलिए जो भी कह रहा है कि NPS में एनरोल करो भूतपूर्व सैनिकों को, सबसे बड़ी गलती होगी ये अगर भारत सरकार ऐसा करती है। और मैं चाहूंगा कि जितनी भी ये रिपोर्ट गई है कि jco's जवानों को NPS में शामिल करा जाए, ये सब के सब कैंसिल हो। इस पे तो बात भी नहीं उठनी चाहिए कि जवान jco's को NPS में शामिल करे। मैं इसके अगेंस्ट हूं, नहीं होना चाहिए। चलते हैं अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। कुछ अधिकारी वर्ग जवानों jco's के साथ खड़ा होना चाहते हैं उनकी सहायता के लिए। अब दोस्तों अधिकारी वर्ग, ऑफिसर्स भी जवानों jco's के सपोर्ट में आ गए, वो उनकी हेल्प करना चाहते हैं। जो विसंगतियां हैं orop में, सीएसडी में, echs में, वो जवानों के साथ खड़ा होना चाहते हैं, उनकी हेल्प करना चाहते हैं, जैसा लिखा है, ताकि उनकी मांगे भारत सरकार तक पहुंचा पाए। दोस्तों क्या अधिकारी वर्ग, ऑफिसर्स, जो आपकी मांगे हैं OR jco's की, क्या वो भारत सरकार तक पहुंचाएंगे? आप नीचे comment करेगा, आप भली भांति जानते हैं।
चलते हैं अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। साइबर कैफे में बैठे आदमी गलत भर रहे हैं life certificate पेंशनर का। स्पर्श पीसीडीए ने रिजेक्ट किए कई life certificate. दोस्तों, कई पेंशनर है, कई फैमिली पेंशनर है जिन्होंने अपना life certificate साइबर कैफे में, कंप्यूटर कैफे में जाके सबमिट किया। अब जो वहां पे बैठा आदमी है उसको नहीं पता स्पर्श पे कैसे अपडेट करना है, कैसे डीएलसी सबमिट करना है। यानी पेंशनर का माइग्रेशन स्पर्श पे है, स्पर्श से पेंशन आ रही है, वो डिसबर्सिंग एजेंसी में बैंक डाल रहा है। तो दोस्तों, बहुत से पेंशनर के life certificate इसी वजह से रिजेक्ट हुए हैं। यानी जो साइबर कैफे में बैठे आदमी है उन्होंने आपका life certificate गलत सबमिट किया। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सबने गलत सबमिट किया, कुछ पेंशनर का यहाँ पे गलत सबमिट हो गया साइबर कैफे से। यानी डिसबर्सिंग एजेंसी पीडीए स्पर्श डालनी चाहिए, उन्होंने बैंक डाल दिया। तो दोस्तों वो बैंक में चला गया, तो पूरा रिजेक्ट हो गया वो आपका life certificate. आज मेरे पास एक पेंशनर का फोन आया था कि सर हमने साइबर कैफे से अपना life certificate सबमिट किया था और उसमें लिखा आ रहा है नीचे कि बैंक ने इसे अप्रूव नहीं किया और इनवैलिड अकाउंट नंबर दिखा रहा है वहां पे। तो दोस्तों वहां पे बैंक अथॉरिटी नहीं आएगी, जिसने भी भरा वो गलत भरा है, स्पर्श आएगी। जब आप स्पर्श में माइग्रेशन हो गई, स्पर्श के थ्रू आपकी पेंशन चल रही है, तो जो साइबर कैफे वाले वो बैंक क्यों डाल रहे हैं? दोस्तों यही है कि अगर साइबर कैफे में जो बैठे हैं आदमी, अगर उनको नॉलेज नहीं है, नहीं पता, तो फिर वो आपका काम नहीं कर सकते, उल्टा गलत ही करेंगे। तो इसलिए कोई जानकार बंदे को ले जाएं या पहले आप खुद सीख लीजिए, तभी आप वहां पे समझा पाएं। तभी दोस्तों आपका life certificate कईयों का रिजेक्ट हो गया, पीसीडीए स्पर्श ने माना ही नहीं, क्योंकि आपने पीडीए पेंशन डिसबर्सिंग एजेंसी वहां पे गलत सेलेक्ट कर दी, जहां स्पर्श होना चाहिए था वहां पे बैंक हो गया। तो इसलिए देखभाल के सही तरीके से अपना life certificate सबमिट करें, चाहे आप खुद कर रहे हो, चाहे आप कंप्यूटर कैफे में करा रहे हो, या फिर आप कहीं जाके करवा रहे हो, इसलिए सही से करें। तो दोस्तों ये कुछ इंफॉर्मेशन थी जो मैंने आपको समझाई। बाकी आप क्या समझते हैं इन चीजों से, आप नीचे comment कर सकते हैं, अपनी राय रख सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.